आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बैनर्जी। सबसे पहले बुलेटिन के मुख्य समाचार। डिजिटल भुगतान से आसान हुआ लोगों का जीवन, कहा प्रधानमंत्री ने। सिंगरौली में आज आवासहीन परिवारों को समारोहपूर्वक भूखंड के अधिकार पत्र देंगे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान। जी ट्वेंटी के अंतर्गत बिजनेस ट्वेंटी की बैठक आज से गांधीनगर में केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल करेंगे शुभारंभ। प्रदेश में शिक्षकों का महँगाई भत्ता चार प्रतिशत बढ़ा और न्यूजीलैंड और भारत की टीम का अंतिम एक दिवसीय क्रिकेट मैच 24 जनवरी को इंदौर में। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि डिजिटल भुगतान ने लोगों के जीवन को आसान और सुविधाजनक बना दिया है। भारत में डिजिटल भुगतान अपनाने पर एक प्रवासी भारतीय के ट्वीट के जवाब में प्रधानमंत्री ने कहा कि भारतीयों ने प्रौद्योगिकी और नवाचार को तेजी से अपनाया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज सिंगरौली जिले के आवासहीन परिवारों को मुख्यमंत्री आवासीय भू अधिकार योजना में निःशुल्क भूखंड वितरित करेंगे। सिंगरौली जिले के पच्चीस हजार चार सौ बारह आवासहीन गरीब परिवारों के लिए यह दिन ऐतिहासिक होगा, जब प्रत्येक हितग्राही को साठ वर्ग मीटर का भूखंड दिया जाएगा। इस प्रकार सभी हितग्राहियों को 421 एकड़ भूमि पर भूखंड आवंटित किए जाएँगे। साथ ही मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना की राशि किसानों के खाते में अंतरित कर 408 करोड़ रुपए के विकास कार्यों का शिलान्यास होगा। भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी के अंतर्गत बिजनेस ट्वेंटी यानी बी ट्वेंटी बैठक आज से 24 जनवरी तक गुजरात के गांधीनगर में आयोजित की जाएगी। ये बैठक शिखर सम्मेलन से पहले नीतिगत अनुशंसाएँ तैयार करने के लिए की जाएगी। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के अंतर्गत गुजरात में पंद्रह कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा। उद्घाटन समारोह में केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल और अश्विनी वैष्णव, राज्य के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल, भारत के जी ट्वेंटी शेरपा अमिताभ कांत और टाटा सन्स के चेयरमैन एन चंद्रशेखरन शामिल होंगे। जी ट्वेंटी देशों के उद्यमों का प्रतिनिधित्व करने वाले डेढ़ सौ से अधिक नीति निर्माता, व्यापार अधिकारी, मुख्य कार्यकारी अधिकारी और अन्य वरिष्ठ अधिकारी भी उद्घाटन बैठक में भाग लेंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कल पूर्व विधायक अमर सिंह कोठार की प्रतिमा के अनावरण समारोह को वर्चुअली संबोधित किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि सरल, सहज, सहयोगी स्वभाव के धनी और जन जन के नेता स्वर्गीय अमर सिंह कोठार ने राजगढ़ जिले के सारंगपुर क्षेत्र में विकास और जनसेवा के लिए उल्लेखनीय कार्य किया। पाँच बार विधानसभा क्षेत्र से निर्वाचित होना जनता का उनके प्रति विश्वास का प्रतीक था। श्री कोठार के कुशल नेतृत्व और दूरदृष्टि के परिणाम स्वरूप ही सारंगपुर क्षेत्र का चहुमुखी विकास हो पाया।
प्रधानमंत्री NARENDRAMODI 27 जनवरी को परीक्षा पर चर्चा 2023 कार्यक्रम में देश भर के कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के स्कूली छात्र, शिक्षक और अभिभावकों से बातचीत करेंगे। कार्यक्रम में प्रधानमंत्री परीक्षा से उत्पन्न होने वाले तनाव पर छात्रों से चर्चा कर उसे दूर करते हैं।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news भोपाल पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने शिक्षकों से अपील की कि वे प्रदेश के हर विद्यालय को बेहतर और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का केंद्र बनाएँ। उन्होंने शिक्षकों के प्रति आदर प्रदर्शित करते हुए महँगाई भत्ते में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी की घोषणा की। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने ये घोषणा कल सीहोर जिले के नसरुल्लागंज में हर शाला स्मार्ट शाला कार्यक्रम के दौरान की। इस अवसर पर श्री चौहान ने विद्यार्थियों के प्रश्नों के समाधानकारक उत्तर दिए। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने दानदाता शिक्षकों, जनप्रतिनिधियों और समाजसेवियों को सम्मानित किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार हर 20 से 25 किलोमीटर की परिधि में सीएम राइज स्कूल शुरू कर रही है, जो आधुनिक और उच्च गुणवत्तायुक्त शिक्षा के केंद्र होंगे। इनके लिए आधुनिक लैब, लाइब्रेरी, स्मार्ट क्लास आदि सभी सुविधाओं से युक्त भवन बनाए जा रहे हैं। प्रत्येक भवन की लागत लगभग 35 करोड़ रुपए है। आसपास के गाँव से विद्यार्थी बसों से इन विद्यालयों में जाएँगे। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा कि सरकार बच्चों को शिक्षा के लिए हर संभव सहायता दिलवा रही है। मेधावी विद्यार्थियों को बारहवीं कक्षा में पचहत्तर प्रतिशत और अधिक अंक लाने पर लैपटॉप दिया जाता है। अब सरकार दसवीं कक्षा के मेधावी विद्यार्थियों को भी लैपटॉप दिए जाने पर विचार कर रही है। तेरहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाया जाएगा। भारत निर्वाचन आयोग ने इस संबंध में निर्देश भी जारी किए हैं। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी मध्यप्रदेश अनुपम राजन ने बताया कि इस बार वोट जैसा कुछ नहीं, वोट जरूर डालेंगे हम थीम पर राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाएगा। राज्यपाल मंगूभाई पटेल के मुख्य आतिथ्य में राष्ट्रीय मतदाता दिवस का राज्य स्तरीय कार्यक्रम भोपाल स्थित Kushabhau Thackeray international convention centre में आयोजित किया जाएगा। साथ ही प्रदेश के सभी जिलों में भी कार्यक्रम किए जाएँगे। एफआईएच पुरुष हॉकी विश्व कप में कलिंगा स्टेडियम में क्रॉसओवर दौर में भारत और न्यूजीलैंड का मुकाबला होगा। भारत की टीम अगर इस मैच को जीत लेती है तो वो क्वार्टर फाइनल में पहुँच जाएगी। ये मैच तेईस जनवरी कल शाम सात बजे से शुरू होगा। कल ही शाम साढ़े चार बजे मलेशिया और स्पेन का मुकाबला होगा। सोमवार को शाम चार बजे जर्मनी का मुकाबला फ्रांस से और शाम सात बजे अर्जेंटीना का मुकाबला दक्षिण कोरिया से होगा।
प्रदेश में खेलो INDIA यूथ गेम्स का आयोजन 30 जनवरी से 11 फरवरी तक 27 खेलों में भोपाल, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, जबलपुर, बालाघाट, मंडला और खरगोन में किया जाना है। खेलो INDIA यूथ गेम्स 2022 की टॉर्च रैली 24 जनवरी को शिवपुरी जिले से होकर गुजरेगी। खेल और युवा कल्याण विभाग के संचालक ने बताया है कि खेलो INDIA यूथ गेम्स की टॉर्च भोपाल से शुरू होकर एक जिले से होते हुए अगले जिले के लिए प्रशासन प्रस्थान करेगी, जिसका समापन भोपाल में ही होगा। न्यूजीलैंड और भारत की टीम का तीसरा और अंतिम एक दिवसीय क्रिकेट मैच इस महीने की 24 तारीख को दोपहर डेढ़ बजे से इंदौर में खेला जाएगा। दोनों टीमों के बीच तीन ट्वेंटी ट्वेंटी मैच भी खेले जाएंगे। पहला टी ट्वेंटी मैच सत्ताईस जनवरी को रांची में खेला जाएगा। इससे पहले भारत ने कल रायपुर में दूसरे एक दिवसीय मैच में न्यूजीलैंड के खिलाफ आठ विकेट के बड़े अंतर से जीत हासिल कर अपनी भूमि पर लगातार सातवीं एक दिवसीय श्रृंखला जीत ली। एक सौ नौ रनों के लक्ष्य का पीछा करते हुए भारत ने बीस ओवर और एक गेंद में दो विकेट खोकर एक सौ ग्यारह रन बनाकर मैच जीत लिया। अब कुछ समाचार संक्षेप में। धार जिला मुख्यालय पर तीन दिवसीय नर्मदा साहित्य मंथन भोज पर्व का आयोजन राजा भोज शासकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय धार के परिसर में किया जा रहा है। इसका शुभारंभ कल शाम प्रदर्शनी उद्घाटन के साथ हुआ। आनंदोत्सव की गतिविधियों के तहत नगर पालिका श्योपुर द्वारा कल मेला मैदान स्थित राजीव गांधी सभागार में सांस्कृतिक कार्यक्रमों के साथ साथ राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के माध्यम से स्व सहायता समूहों द्वारा बनाए गए उत्पादों की प्रदर्शनी भी लगाई गई। मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के तहत रामेश्वरम तीर्थ दर्शन के लिए कल शुजालपुर रेलवे स्टेशन से शाजापुर जिले के 530 बुजुर्ग यात्री रवाना हुए। Ministry of home affairs New Delhi की टीम द्वारा पिछले दिनों पूरे देश के सभी थानों के निरीक्षण में प्रदेश में बैतूल का चोपना थाना पूरे प्रदेश में प्रथम आया है। सतना में गौरव दिवस उत्सव आज स्वच्छता के संदेश के साथ शुरू होगा। आज सुबह नौ से दोपहर दो तक वॉलीबॉल, बैडमिंटन, कबड्डी, रस्साकशी, बलून दौड़, शटल दौड़, रिले दौड़ आदि खेल प्रतियोगिताएं आयोजित की जाएगी। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। डिजिटल भुगतान से आसान हुआ लोगों का जीवन, कहा प्रधानमंत्री ने। सिंगरौली में आज आवासहीन परिवारों को समारोहपूर्वक भूखंड के अधिकार पत्र देंगे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान। जी ट्वेंटी के अंतर्गत बिजनेस ट्वेंटी की बैठक आज से गांधीनगर में केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल करेंगे शुभारंभ। प्रदेश में शिक्षकों का महंगाई भत्ता चार प्रतिशत बढ़ा और न्यूजीलैंड और भारत की टीम का अंतिम एक दिवसीय क्रिकेट मैच चौबीस जनवरी को इंदौर में। बुलेटिन में इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।